हेलो बच्चों, आज के लेक्चर में पढ़ने वाले हैं banana bonding के बारे में और ये टॉपिक है हमारा chemical bonding का। तो banana bond की जो डेफिनेशन है वो ये है कि it is three centred bond held together by only two electrons. यानी कि आप ये समझ लीजिए कि तीन तो इसमें एटम होने चाहिए, एटम की संख्या तीन होनी चाहिए और उनके बीच में हमारे पास केवल दो इलेक्ट्रॉन ही होने चाहिए। तो उस केस में हम इसको बोलते हैं banana bond. ठीक, यानी कि अगर मैं इसको बनाऊं तो इस तरीके से हम बना सकते हैं, तीन एटम हमने बनाए ए बी ए, ठीक, और इनके बीच में जो बॉन्ड बनाया वो दो बॉन्ड बनाए हैं जिसमें हर एक बॉन्ड एक एक इलेक्ट्रॉन का है। इसका मतलब तीन सेंटर मेरे पास हैं, यानी तीन एटम मेरे पास हैं और इनके बीच में केवल हमारे पास दो इलेक्ट्रॉन है। ठीक है, तो थ्री सेंटर को जो है अपन इस तरीके से लिख सकते हैं, three centre two electron bond, this is called as banana bond. अब बनाना बॉन्डिंग का जो सबसे अच्छा एग्जाम्पल है वो है B two S six. B two S six is called as diborane. ठीक है, तो डाईबोरान का हम स्ट्रक्चर देखने वाले हैं कि किस तरीके से डाईबोरान बनता है। बोरोन में हमें पता है कि वैलेंसी इलेक्ट्रॉन बोरोन में तीन होते हैं, इसका मतलब तीन बॉन्ड ये बना सकता है। तो मैंने क्या किया कि बोरोन के साथ जो है दो हाइड्रोजन यहाँ टर्मिनल पोजीशन पे जोड़े, ये जो किनारे पर हाइड्रोजन है ये टर्मिनल है, ठीक है, this is called as terminal hydrogen. अब ऐसा होता है कि बोरोन ने एक इलेक्ट्रॉन जो है यहाँ पे हाइड्रोजन के एक एक इलेक्ट्रॉन के साथ शेयर किया और ये नॉर्मल कोवेलेंट बॉन्ड यहाँ बना लिया, जिसमें दो इलेक्ट्रॉन बॉन्ड में होंगे, यहाँ दो इलेक्ट्रॉन होंगे, यहाँ दो इलेक्ट्रॉन, यहाँ दो इलेक्ट्रॉन। अब हमने कहा कि बोरोन के दो इलेक्ट्रॉन काम आ गए इन दोनों बॉन्ड में, तो इसने अपना तीसरा इलेक्ट्रॉन यहाँ पे रख दिया हाइड्रोजन के साथ शेयरिंग के लिए। तो फिर हाइड्रोजन ने अपना ये इलेक्ट्रॉन इन दोनों के बीच में शेयरिंग के लिए रखा हुआ है। इसी तरीके से बोरोन ने यहाँ दो इलेक्ट्रॉन काम में ले लिए और तीसरा इलेक्ट्रॉन यहाँ शेयरिंग के लिए बोरोन रख चुका है। इधर वाला इलेक्ट्रॉन जो है हाइड्रोजन शेयरिंग के लिए रखा हुआ है। इसका मतलब हम ये सोचें कि बोरोन ने एक इलेक्ट्रॉन ये रखा, ठीक है, हाइड्रोजन ने एक इलेक्ट्रॉन ये रखा, इसी तरीके से बोरोन का ये एक इलेक्ट्रॉन यहाँ आया, हाइड्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन यहाँ आया। ये जो स्ट्रक्चर है ये चूंकि बनाना शेप में है इसलिए हम इसे बनाना बॉन्डिंग का नाम दे रहे हैं। That's why it is called as banana bond. अब मैं इसका स्ट्रक्चर बनाऊं कि बोरोन और हाइड्रोजन के बीच में ये वन इलेक्ट्रॉन की वजह से एक बॉन्ड ये बन जाएगा और ये वन इलेक्ट्रॉन की वजह से एक बॉन्ड ये बन जाएगा। ध्यान दीजिए कि ये जो इलेक्ट्रॉन आया है ये लेके आया है बोरोन और ये जो इलेक्ट्रॉन यहाँ आएगा ये लेके आया है हाइड्रोजन। इसी तरीके से ये इलेक्ट्रॉन बोरोन दे रहा है और ये इलेक्ट्रॉन जो है हाइड्रोजन दे रहा है। तो बनाना बॉन्डिंग में स्पेशलिटी क्या है कि this is one electron bond. ठीक, अब अगर मैं इसको जो है रिप्रेजेंट करूँ तो रिप्रेजेंट करने का तरीका ये है कि नॉर्मल बॉन्ड को हम इस तरीके से बनाते हैं, ठीक है, और जो banana bond है, जैसे यहाँ पर हमने banana bond बनाया है तो उसको हम इस तरीके से डैश से रिप्रेजेंट कर देते हैं, ठीक है, ठीक है। ये डैश ये रिप्रेजेंट करेगा कि यहाँ वन इलेक्ट्रॉन है, यहाँ वन इलेक्ट्रॉन है, सिमिलरली यहाँ भी वन इलेक्ट्रॉन, ये वन इलेक्ट्रॉन। अब यदि हमसे पूछा जाए कि इनमें स्ट्रॉन्गर बॉन्ड कौन सा है, तो ये जो नॉर्मल बॉन्ड है, ये वाला हाइड्रोजन कहलाता है ब्रिज हाइड्रोजन, और ये वाला हाइड्रोजन कहलाता है टर्मिनल हाइड्रोजन। तो यहाँ पर नॉर्मल बॉन्ड है, ये दो इलेक्ट्रॉन होते हैं इसमें, जबकि इस वाले बॉन्ड में केवल एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। तो मुझसे कंपेयर किया जाए कि स्ट्रेंथ किसकी ज़्यादा है, तो दो इलेक्ट्रॉन वाला बॉन्ड स्ट्रॉन्गर है compare to one electron bond, क्योंकि यहाँ पे कम इलेक्ट्रॉन यहाँ पे शेयर करवा रखे हैं हमने। तो अगर हम इस बॉन्ड को इस बॉन्ड के साथ कंपेयर करें तो ये वाला बॉन्ड जो है ये मजबूत होगा, ये वीकर बॉन्ड होगा। पहले तो चीज़ हमें पता चल गई। बोरोन के आसपास चार बॉन्ड बन रहे हैं, इसका मतलब boron is S P three hybridise. तो इस केस में बोरोन अपने वेकेंट ऑर्बिटल को यूज़ करता है इन द हाइब्रिडाइजेशन। तो बोरोन के आसपास आप देख सकते हैं कि इस तरीके से ये यहाँ पे चार बॉन्ड बनाए हमने, ये वन इलेक्ट्रॉन बॉन्ड, ये वन और ये टू, ये टू। तो हर बोरोन के आसपास छः इलेक्ट्रॉन हमें दिखाई दे रहे हैं, इसका मतलब इसका ऑक्टेट इनकम्प्लीट है। इस वजह से बी टू एच सिक्स को हम इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट कंपाउंड बोलते हैं, और जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होते हैं उनको हम काम करवाते हैं लुईस एसिड की तरह, तो they will act as a Lewis acid, ठीक। यहाँ पे हम ये देख चुके हैं कि यहाँ इस बॉन्ड में, अब इस बॉन्ड में जो है वेकेंट ऑर्बिटल कैसे काम आ रहा है, बोरोन में एक्साइटेड स्टेट बनाता हूँ मैं वन एस टू, ये टू एस वन, ठीक, उसके बाद ये टू पी टू, यानी कि तीन इलेक्ट्रॉन तो इसके पास नॉर्मल है और हाइब्रिडाइजेशन लेकिन एस पी थ्री है, तो इसका मतलब इसका जो ये वेकेंट ऑर्बिटल है ये वाला, ये भी हाइब्रिडाइजेशन में पार्टिसिपेट करता है। तो बी टू एस सिक्स में बोरोन में वेकेंट ऑर्बिटल हाइब्रिडाइजेशन में पार्टिसिपेट कर सकता है, ठीक। तो ये हमने बोल दिया कि ये जो वेकेंट ऑर्बिटल था पी वाला, ये हाइब्रिडाइजेशन में पार्टिसिपेट करके एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन कर लिया। अगर मुझसे पूछा जाए कि ये एंगल थीटा टू और थीटा वन में बड़ा कौन सा होगा, ठीक है, तो हम देख सकते हैं कि दो इलेक्ट्रॉन और दो इलेक्ट्रॉन का रिपल्शन ज़्यादा होगा in compare to one electron one electron, ठीक। तो theta one is more than theta two, उसका कारण हमने बोल दिया कि there is more repulsion between electrons, ठीक। तो ये जो है बनाना बॉन्डिंग का एग्जाम्पल था, ठीक। डिटेल में जो है आप मेरे यूट्यूब के लेक्चर्स में देख सकते हैं।